हाय एवरीवन, जय श्री कृष्णा, राधे राधे, हर हर महादेव। और मैं Sarla इंट्यूटिव टैरो रीडर में फिर से एक रीडिंग लेकर आ गई हूँ। और जो चैनल हुआ मुझे यहाँ पर आप सभी के लिए वो ये हुआ कि आपका भाग्य उदय, जैसे यूनिवर्स ये मैसेज है यूनिवर्स के, जैसे वो भाग्य उदय होने से पहले कौन से संकेत आ, वो आपको मतलब देते हैं, कौन से मैसेजेस वो आपको देते हैं, कौन से साइन आपको वहाँ से मिलने शुरू हो जाएँगे, तो वो यहाँ पर आपको बताना चाहते हैं कि आपका भाग्य उदय हो रहा है, तो आपको वो साइन देंगे, वो किस रूप में देंगे, ठीक है, वो रीडिंग में यहाँ पर आपको पता चलेगा। ओके, और आज पीके पायल रीडिंग है, आपको इसमें से एक पायल चूज करने की ज़रूरत है। इसका टाइम मैं अपना डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर देती हूँ, वहाँ पे आप देख सकते हो। जिस पे भी आपकी नज़रें ज़्यादा टिक रही हैं उसे आप अपनी पायल बनाओ, अदरवाइज पूरी रीडिंग देखो, ठीक है। Thank you, thank you so much. Video को लाइक करने के लिए, कमेंट्स करने के लिए, सब्सक्राइब करने के लिए आप सभी का तहे दिल से शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ। जो भी वीडियो को लाइक करते हैं, कमेंट्स करते हैं, सब्सक्राइब करते हैं, बहुत बहुत आभार, बहुत बहुत ब्लेसिंग्स, प्रेम, अनकंडीशनल ऊर्जा आप सभी को यहाँ पर मैं देती रहती हूँ। ओके, और जिसे भी पर्सनल रीडिंग चाहिए, मैंने अपना व्हाट्सअप नंबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर रखा है, तो वहाँ से आप देख सकते हो। तो मैं यहाँ पर आपको पाइल बताना चाहती हूँ, ये है pile number one and pile number two, ठीक है। तो यहाँ पर क्लोज से आप देख लीजिए इस पाइल को, जिस पे भी आपकी नज़रें ज़्यादा टिक रही है, इसकी पिक्चर्स को यहाँ पर देखो, नंबर्स को देखो। ओके, अगर इस पिक्चर से आप कनेक्ट हो रहे हो तो आप इसे अपनी पाइल बनाओ। ओके, इसका नंबर है forty seven and pile number two, इसका नंबर है ट्वेंटी थ्री। आप इसकी पिक्चर्स को देखो। Okay, pile number two. Okay dear, I hope आपने इसमें से एक पाइल चूज कर ली होगी। तो मैं चलती हूँ रीडिंग की तरफ पाइल नंबर वन से। हाय पाइल नंबर वन, तो जिसने भी ये फोर्टी सेवन का कार्ड चूज करा है उसकी रीडिंग मैं यहाँ पर स्टार्ट कर रही हूँ। पाइल नंबर वन, आपका भाग्य उदय हो रहा है, लेकिन उससे पहले आपको साइन यहाँ पर दिए जाएँगे। वो सबसे पहला साइन पाइल नंबर वन आपके लिए क्या होगा कि आपको बहुत सारे आपकी जो प्रॉब्लम चल रही है उसके सॉल्यूशन आपको मिलने शुरू हो जाएँगे, ठीक है। फर्स्ट साइन। सेकंड साइन आपका यहाँ पर ये होगा कि आपको कोई भी जैसे ताला चाबी जो सुधारने वाले होते रहते हैं ना, बैठे रहते हैं, हमें बहुत जगह हमें बैठे रह, मिलते हुए रहते हैं, वो वहाँ पर आपको मिलने शुरू हो जाएँगे, दिखने शुरू हो जाएँगे। आपको की बहुत नज़र आएँगी, चाबियाँ आपके घर में कोई चाबी कहीं पर भी रखी हुई आपको नज़र आएगी। ओके, या आप कोई बहुत पुराना लॉक आप खोल सकते हो, ठीक है। जैसे ये की यहाँ पर दी जा रही है, ये एक सबसे बड़ा साइन आपके लिए यहाँ पर पाइल नंबर यही है, आपके भाग्य उदय हो रहा है। क्या आपको चाबी, जैसे आपका कुछ चीज़ें जैसे जहाँ से आपका भाग्य उदय हो रहा है, कुछ ऐसा था डेफिनेटली जहाँ पर बहुत बहुत आपकी जैसे आपका भाग्य रुका हुआ था, जहाँ पर आपके भाग्य की रेखाएँ जैसे बोलते हैं ना हम के भाग्य में कुछ लिखा है कि नहीं लिखा है, तो डियर यहाँ से अब आपको पता चलेगा कि आपका भाग्य तो बहुत बड़ा है, आपके भाग्य में तो बहुत कुछ लिखा हुआ है, लेकिन एक, एक चीज होती है कि बस एक बार किसी एक ऐसी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन हमें वहां पर मिल जाए, तो डेफिनेटली कुछ ऐसा ही आपकी कुछ ऐसी प्रॉब्लम है जहां से उसका सॉल्यूशन आपको मिल रहा है। और इसका सबसे बड़ा साइन आपको की बहुत नजर आएंगी, जिसे ये यूनिवर्स आपको खुद आपके हाथ में उसको पकड़ाने वाले हैं। ओके, ये यूनिवर्स की ब्लेसिंग्स है। आमतौर से यहाँ पर लोगों को बहुत अनएक्सपेक्टेड लगेगा, लेकिन यहाँ पर ये सच्चाई है, ये हकीकत है कि आपको यूनिवर्स ये खुद आपको चाबी दे रहे हैं। ओके, ताकि आप अपनी किस्मत के दरवाजे खोलो, आप अपना भाग्य उदय खुद यहाँ पर आप करो। जैसे जो कुछ भी करना है पाइल नंबर वन, मैं यहाँ पर कह सकती हूँ कि आपको ही करना है, यूनिवर्स सिर्फ आपकी उसमें हेल्प कर रहे हैं। ओके, यहाँ पर आपको ऐसा नहीं है कि हर चीज आपको बैठे बिठाए मिलेगी या खुली हुई मिलेगी, नहीं, आपको रास्ता बता दिया जाएगा, आपको चाबी पकड़ा दी जाएगी। अब वहां से उसके आगे का जो काम है वो आपको ही करना है। ओके, पाइल नंबर वन, क्योंकि यहाँ पर आपको बहुत मतलब आ, ऐसा नहीं है कि आपके कहीं से हेल्प नहीं मिलेगी। मुझे हैंड की ऊर्जा बहुत नजर आ रही है, आपके हाथ, आपके हाथों का मुझे ऐसा लग रहा है ना, आपके हाथों की जो ऊर्जा थी वो ब्लॉक थी, तो यहाँ पर आपके हाथ अब जैसे ओपन हो रहे हैं, वो खुल रहे हैं, आपके हाथों की ऊर्जा बह रही है यहाँ पर। ओके, जैसे आपकी तरफ भी बहुत सारे हैंड्स आएंगे, मतलब हेल्प आएगी, लोग आपको हेल्प करेंगे, लोग आपको प्रेम देंगे, बहुत चीजें जैसे ऐसी होंगी जैसे आदान प्रदान वाली ऊर्जा होगी। ओके, जैसे टू ऑफ कप्स का कार्ड मुझे यहाँ पर नजर आ रहा है, टू यहाँ पर बैलेंस की ऊर्जा है। ओके, हर चीज को आप बहुत बहुत रिकवरिंग यहाँ पर देखोगे, एक भयंकर एक आपकी जैसे एक ऐसा आपको महसूस होगा कि हाँ कुछ तो था लाइफ में ऐसा जो हमें स्टक कर रहा था, लेकिन यहाँ पर एक बहुत बड़ा आ, जैसे ब्लेसिंग्स है ये यूनिवर्स की, एक बहुत बिग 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 ब्लेसिंग्स है आपके लिए यहाँ पर, जिससे आपका भाग्य उदय हो रहा है, पाइल नंबर वन। ओके, लेकिन हाँ फिर मैं यहाँ पर आपको बता दूं कि आपको बैठे बिठाए कर्मा की बात आ रही है यहाँ पर पाइल नंबर वन, जितना कर्म करोगे आप उतना फल आपको मिलता चलाएगा चला जाएगा। आप अच्छे कर्म करते चले जाओ, फल की इच्छा मत रखो। जैसे जैसे कर्म करोगे वैसे वैसे आपके रास्ते यहाँ पर खुलते चले जाएंगे। यहाँ पर लॉक खुलने की आवाज आ रही है, ठीक है, तो उस चीज़ पर आपको ध्यान देने की ज़रूरत है। ये आपको साइन मिलेंगे। Thank you यूनिवर्स, thank you so much. यहाँ से आप समझ जाना, जिसका मुझे ऐसा लग रहा है कोई प्रॉब्लम है, सॉल्यूशन नहीं मिल रहा है, तो लोग बहुत आपको हर प्रॉब्लम के सॉल्यूशन आपको मिलने लग जाएंगे। यहाँ से समझ जाना कि अब आपका अच्छा समय शुरू हो चुका है। Thank you यूनिवर्स, thank you so much. जय श्री कृष्णा, राधे राधे, हर हर Mahadev. Okay, queen of cups, pile number one. मुझे ऐसा लग रहा है ना कि आपका, आपका भाग्य उदय कहाँ पर हो रहा है, कि मुझे ऐसा लग रहा है कि कुछ ऐसे, आपके कुछ ऐसे, ओ गॉड मैं कैसे बोलूँ इस चीज़ को जो मैं यहाँ पर अभी फील कर रही हूँ, महसूस कर रही हूँ कि आपका हृदय, ओके, आपका, अम, अभी तक आपने अपनी, अपनी इच्छाओं को शायद दबा कर रखा हुआ था। आपकी जो भी विश है, जो भी आप दिल से चाहते हो, जो भी आप, अम, आपको जिस काम को करने में अच्छा लगता है, खुशी मिलती है, वो शायद अभी तक आपके जहन में दबी हुई थी। आपका हार्ट चक्रा ब्लॉक था, ओके, जिसे यहाँ पर आपका हार्ट चक्रा ओपन हो रहा है। एक साइन यहाँ पर ये भी मिलेगा कि आप पहले की अपेक्षा बहुत ज़्यादा खुश रहने लग जाओगे, बहुत ज़्यादा हैप्पी रहने लग जाओगे। जैसे कोई भी गम आपको नहीं सता रहा है, किसी भी तरह की कोई टेंशन आपको नहीं सता रही है, ओके। और आप जो आपका दिल कर रहा है, जो आपका मन कर रहा है, जो आपकी विश है, आपकी फेमिनाइन एनर्जी, आपके अंदर की ममता, करुणा, आपका वात्सल्य रूप, वो चीज़ें निखर कर, उभर कर आपकी बाहर यहाँ पर आ रही हैं। और उस चीज को आप समझ रहे हो, जान रहे हो, अपने वात्सल्य रूप को, अपनी प्रेम को, अपनी करुणा को, उसे आप समझ रहे हो, ओके। और वही सब चीजें एक सही डायरेक्शन में आपके लिए यहाँ पर जा रही हैं। मैं कह सकती हूँ यहाँ पर कि जब ये आपका सबसे बड़ा यहाँ पर आपको सबूत यहाँ पर मिलेगा कि आपका डेफिनेटली, अम, आपका एक ऐसा रूप है, आपके अंदर कुछ, अम, आपका भाग्य उदय हो रहा है। कहाँ पर हो रहा है ये? जो आपकी जो विश है, जो आप करना चाहते हो, आप अपने जीवन में कुछ ऐसा करना चाहते हो जहां पर अभी तक आप कर नहीं पाए हो, ओके। तो यहाँ पर आप बस उसी चीज को आप बाहर निकाल रहे हो, ओके। आप अपने करुणा को, अपने प्रेम को आप बाहर निकाल रहे हो, आप अपनी ममता को बाहर निकाल रहे हो। वो किसी के प्रति भी हो सकती है। ये खास तौर से बच्चों के प्रति मैं यहाँ पर देख रही हूँ, आपको बच्चों से बहुत लगाव होगा, या तो अपने बच्चे होंगे या दूसरों के बच्चे होंगे। स्पेशली मैं यहाँ पर बच्चों से रिलेटेड, बच्चों के लिए आप यहाँ पर कुछ करना चाहते हो तो भाग्य उदय, जैसे यहाँ पर आपके जब अंदर से आप खुश हो, हैप्पी हो, ठीक है, और आप अपने दिल से किसी काम को कर रहे हो, वहीं से ही आपका भाग्य उदय हो रहा है। तो डेफिनेटली आप अब अपने उस काम को करने वाले हो जहाँ पर आपको खुशी मिल रही है और वहीं से ही आपका भाग्य उदय हो रहा है। जैसे मैं कह सकती हूँ आपको भी खुशी मिल रही है और वही काम से आपका आपका भाग्य उदय भी हो रहा है। आप अभी तक, मुझे ऐसा लग रहा है ना कि आपकी कोई कोई बहुत पुरानी विषय, कोई बहुत बड़ी विश है, तो ये यूनिवर्स आप जो भी कुछ करना चाहते हो, ठीक है, आपका कोई बहुत बड़ा सपना है, ड्रीम है कि बच्चों के लिए कुछ करना, अनाथ आश्रम खोलना, या क्योंकि आपके अंदर आपके अंदर एक ऐसी माँ बैठी हुई है, एक ऐसा रूप है आपका जो अभी तक बाहर निकल कर नहीं आया है, तो यूनिवर्स भी उस चीज को आपको वही रूप आपका बाहर निकालना चाहते हैं, ओके, ताकि आप अपने उस उस रूप से आप कनेक्ट हो, ओके, और जो आप करना चाहते हो वो आप इजीली यहाँ पर कर सको। आप मतलब आपकी जो मैं कह सकती हूँ कि आपके अंदर एक ऐसा प्रेम है, एक ऐसा एक ऐसी ऊर्जा है जहाँ पर जितना आप इसको बढ़ाओगे ये उतनी ही बढ़ती चली जाएगी, उतनी ही बढ़ती चली जाएगी। ओके, यहाँ पर आपको एक साइन और मिलेगा कि आपको आपके आपके पास बहुत बच्चे आपसे टकराएंगे। ओके, मुझे ऐसा लग रहा है ना कि आपको बच्चों से बहुत ज़्यादा प्रेम हो जाएगा, या अभी तक इस अपने रूप से आप वंचित हो तो अपने इस रूप को आप पहचानोगे, ठीक है, कि आप बच्चों से आपके लिए सबसे ज़्यादा मायने क्या रखते हैं, वो बच्चे हैं आपके लिए, ठीक है। तो ये एक साइन आपको यहाँ पर मिल रहा है और इस वि, ये विश भी है शायद आपकी, तो वो विश आपकी पूरी हो रही है। ओके, द हैंगमैन, ये मुझे ऐसा लग रहा है इस चीज़ के बारे में आप काफ़ी टाइम से आप सोच विचार कर रहे हो। ओके, कुछ है डेफिनेटली, कुछ है जहाँ से आपका भाग्य उदय। आप, मुझे ऐसा लग रहा है कि किसी चीज़ को आप गहराई से सोच रहे हो कि आपका कुछ ऐसा आ, आ, कुछ ऐसा है आपका जहाँ पर आप काफ़ी टाइम से उसके बारे में सोच विचार कर रहे हो कि कहाँ से जो मैं चाह रहा हूँ या जो मैं करना चाहता हूँ या करना चाहती हूँ उसका क्या क्या करने से वो सारी चीज़ें, वो मेरे सपने सत्य हो सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर एक बहुत ऐसी ऊर्जा है कि जहाँ पर आप बैलेंस हो रहे हो। डेफिनेटली आपको कुछ ऐसी आपकी कुछ प्रॉब्लम है जिसका सॉल्यूशन आपको यहाँ पर दिया जा रहा है। ओके, ये आपका साइन है, आपका भाग्य उदय हो रहा है, यह आपका साइन है क्योंकि आपकी, आप अपनी अभी तक आप अपनी नॉलेज को, ठीक है, आपके पास प्रेम भी है, नॉलेज भी है, आप बहुत ज़्यादा स्पिरिचुअल भी हो, आपके अंदर एक ऐसी एक ऐसी मैं कह सकती हूँ कि आपके अंदर बहुत ममता से आप भरे हुए हो, लेकिन आपको समझ में नहीं आता है कि उन सब चीज़ों को कैसे बाहर निकाला जाए, कैसे उसके ऊपर अमल किया जाए। तो डियर डोंट वरी, उसका बहुत जल्दी आपको सॉल्यूशन यहाँ पर मिल रहा है। ओके, ज़्यादा सोच विचार करने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ अपने आप को बैलेंस रखो और चीज़ों को देखने की यहाँ पर कोशिश करो। उसके साइन आपको दिए यहाँ पर जाएंगे, ऑटोमेटिक आप उन सब चीज़ों से कनेक्ट होना शुरू कर दोगे। ओके, यहाँ पर जो मैंने अभी बोला है आपको कि आपके भाग्य उदय होने से पहले यूनिवर्स आपको कौन से संकेत दे रहे हैं। आपको संकेतों में अगर मैं बोलूँ आपका भाग्य उदय है, तो आपको यहाँ पर बोला यही जा रहा है कि जितना ज़्यादा आप अपने आप को, मतलब अपनी ऊर्जा को कहाँ आप लगा रहे हो उसके ऊपर ज़्यादा से ज़्यादा फोकस करने की कोशिश करना। आप अपनी ऊर्जा को फालतू चीज़ों में वेस्ट नहीं करना है, ज़्यादा किसी के ऊपर फोकस नहीं करना है, ज़्यादा सोच विचार करने की ज़रूरत नहीं है आपको। बिल्कुल पीस में रहना है, शांति में रहना है, आपको कुछ भी नहीं करना है, ठीक है। क्योंकि यहाँ पर जो हो रहा है, भाग्य जो उदय हो रहा है आपका, वो कहीं ना कहीं यूनिवर्स का उसमें बहुत गहरा हाथ है, ठीक है। आपको करना क्या है आगे, आपको, आप उसमें कुछ नहीं कर रहे हो, आपको वहां पर गाइडलाइंस दे दी जाएंगी, आपको पूरा वहां पर आपको बता दिया जाएगा आगे आपको क्या करने की ज़रूरत है। आपको ड्रीम्स बहुत आएंगे, ठीक है, आपको सरेंडर आपको कर देने की ज़रूरत है। यहाँ पर आपको ड्रीम्स आएंगे, आपको काफ़ी चीज़ों का पहले से आभास करा दिया जाएगा। ओके, यहाँ पर आपके लिए आप बहुत, मुझे ऐसा लग रहा है ना कि आप सिर्फ और सिर्फ आपको अपने ईश्वर से आपका कनेक्शन गहरा होना चाहिए। ओके, आपका जितना ज़्यादा ईश्वर के साथ आपका गहरा कनेक्शन होगा उतना ही आप को यूनिवर्स आपको गाइडलाइंस देते रहेंगे। ओके, आपको उस रास्ते पर ले जाएंगे जहां से आपका भाग्य उदय हो रहा है। ओके, तो आपको ड्रीम्स बहुत आएंगे, सपने बहुत आएंगे, उन सब चीज़ों को आपको पीस में रहोगे, शांति में रहोगे, तभी उनके साइन को आप समझ पाओगे। ओके, तभी आप उस जर्नी पर जा पाओगे जहां पे आपका भाग्य उदय हो रहा है। तो आपको किसी भी चीज़ में स्टक होने की या परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। एंड यहाँ पर टू ऑफ वैंड्स, यस, आपका भाग्य तो हो ही रहा है उदय। यहाँ पर आपको साइन क्या मिलेंगे, आपको यहाँ पर मुझे ऐसा लग रहा है ना कि कुछ करियर से रिलेटेड कुछ, अ, आपको करियर से रिलेटेड कुछ जॉब ऑफर आ रहे हैं, करियर से रिलेटेड आपकी तरफ कोई अपॉर्चुनिटीज आ रही है यहाँ पर, जिसे मुझे ऐसा लग रहा है ना कि काफ़ी टाइम से आप जिसके बारे में सोच विचार कर रहे हो, काफ़ी टाइम से आप प्लानिंग कर रहे हो उसके लिए कि यहाँ पर मुझे कैसे इन सब चीज़ों पर ऊपर कैसे, कैसे इन सब चीज़ों को मैं अपने हैंडल कर पाऊँगा या जो मैं चाह रहा हूँ उसे कैसे मेरे हाथ में आएंगी, ठीक है। तो डेफिनेटली यहाँ पर आपके लिए बोला यही जा रहा है कि भाग्य उदय होने से पहले कौन से साइन आपको यहाँ पर मिलेंगे। तो यहाँ पर आपके वो हर रास्ते आपके लिए खोले जा रहे हैं, हर दरवाजे खोले जा रहे हैं आपके लिए, चाहे वो आपका करियर हो, चाहे आपकी कोई विश हो, चाहे आपकी आध्यात्मिक जर्नी क्यों ना हो। यहाँ पर आपको यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ आपको किसी भी चीज़ के लिए परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आपको सिर्फ अपनी ऊर्जा को संभाल कर आप रखो, ठीक है, क्योंकि आपकी जो ऊर्जा है वहाँ पर आपको लगाना है कि जहाँ पर उसका फल आपको मिले। ऐसी जगह अपनी ऊर्जा नहीं लगानी जहाँ पर आपकी ऊर्जा वेस्ट हो रही है। ओके, आपको यहाँ पर सीधा यही बोला जा रहा है कि भाग्य उदय यहाँ पर हो रहा है आपका, तो जो आ रहा है उसके ऊपर आप विश्वास करो, जो नहीं है उसके ऊपर सोच विचार आपको करने की जरूरत नहीं है। मुझे ऐसा लग रहा है ना कि नेक्स्ट टू वीक में या टू मंथ में आपके लिए कोई बहुत बड़ी करियर से रिलेटेड कोई बहुत बड़ी विश आपकी यहाँ पर पूरी होने वाली है। ओके, यहाँ पर मुझे ऐसा लग रहा है कोई आ, कोई दूर भी जाना चाहता है, वर्ल्ड टूर करना चाहता है, तो यस आपका भाग्य उदय हो रहा है। काफ़ी मुझे ऐसा लग रहा है ना कि आप किसी लंबी यात्रा पर भी जा रहे हो, कुछ डेफिनेटली कुछ ऐसी जर्नी है आपके लिए, ठीक है, जहां से आपका भाग्य उदय हो रहा है। ये जर्नी का कार्ड भी है। ओके, तो इन सब चीज़ों में आपको थोड़ा सा ध्यान देने की ज़रूरत है। Thank you यूनिवर्स, thank you so much. मैं यहाँ पर टेरो से देखती हूँ। Thank you, thank you so much. Okay, nine of swords, yes, आपका भाग्य तो उदय हो ही रहा है, उसके क्या साइन आपको यहाँ पर मिलेंगे। आप, मुझे ऐसा लग रहा है ना कि किसी चीज़ को आप अपनी आ, आपके पास्ट में जो कुछ भी हुआ है, ये आपके लिए गाइडलाइंस आ रही है, पास्ट में जो कुछ भी हुआ है आपके साथ में, वो वो चीज़ शायद कहीं ना कहीं आपको बॉदर करती है, आपको हर्ट करती है, आपको मेंटली डिस्टर्ब करती है। आपके लिए सीधा यहाँ पर यही बोला जा रहा है कि आपकी तरफ यहाँ पर हीलिंग आ रही है, ठीक है, पॉजिटिविटी आ रही है। आप अपने अंदर एक बहुत पॉजिटिविटी को फील करोगे, एक बहुत स्ट्रेंथ को आप फील करोगे, जहाँ से आपको आपका भाग्य उदय हो रहा है। तो डेफिनेटली आपको इस ऊर्जा से निकाला जा रहा है जहाँ पर आप बुरी तरीके से बंधे पड़े हो। देखो, हर चीज़ का एक टाइम होता है, निश्चित समय होता है कि आप हमेशा ही एक सिचुएशन में आप बंद कर नहीं रह सकते हो। जब समय आता है तो आपके ऊपर चाहे कितनी भी बड़ी परेशानी है, चाहे कितना भी संकट है, वहाँ से आपको यूनिवर्स निकालेगा ही निकालेगा। ओके, तो यहाँ पर आपका भाग्य आपको ज़्यादा किसी भी, अगर कोई आपकी लाइफ में कुछ ऐसी प्रॉब्लम है या पास्ट का कुछ ऐसा, अम, आपके ऊपर कुछ ऐसा हुआ है जहाँ पर आप उस चीज़ से निकल नहीं पा रहे हो, तो यहाँ पर समय आ चुका है, आपका भाग्य उदय हो रहा है यहाँ पर कि जितना भी आपके पास में अपने दर्द पेन आपको मिला है, ओके, तो वहाँ से आपको यहाँ पर निकाला जा रहा है। बस आपके लिए बोला यही जा रहा है कि आपको किसी भी तरीके से टेंशन, सोच विचार आपको करने की ज़रूरत नहीं है। ओके, आपकी हीलिंग हो रही है, उस चीज़ पर आपको विश्वास करने की ज़रूरत है। ओके, हाई प्रिस्टिस, यस, यहाँ पर आपके लिए जो बोला जा रहा है कि आ, आप, मैंने यहाँ पर पहले ही बताया आपको, आप बहुत स्पिरिचुअल हो, बहुत आध्यात्मिक हो, पाइल नंबर वन, आप बहुत ब्लेस्ड सोल हो, बहुत इंट्यूशन आपकी बहुत ज़्यादा हाई है, जो मैं यहाँ पर भी मैसेज मुझे मिल रहा था। सिर्फ और सिर्फ आपको यहाँ पर अपने ऊपर विश्वास करने की ज़रूरत है। जितना ज़्यादा आप, आप मुझे ऐसा लग रहा है कि ट्विन फ्लेम जर्नी पर भी हो, यहाँ पर आपको, आपको बैलेंस किया जा रहा है, आपको अपने ऊपर विश्वास करना है। ओके, आपको ज़्यादा सोच विचार करने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर आपका भाग्य उदय हो रहा है, पता है भाग्य उदय हो रहा है, इसका सबसे बड़ा, सबसे बड़ा जैसे कहते हैं ना कि प्रूफ यूनिवर्स क्या दे रहे हैं, वो आपको सीधा कर रहे हैं, आपके अंदर चेंज कर रहे हैं, आपके अंदर बदलाव कर रहे हैं, आपको हीलिंग दे रहे हैं, आपको पॉजिटिविटी दे रहे हैं, आपको गाइडलाइंस दे रहे हैं, आपको आपकी हर प्रॉब्लम के सॉल्यूशन आपको यहाँ पर दे रहे हैं। आपके अंदर इतनी नॉलेज दी जा रही है, इतना ज्ञान आपको दिया जा रहा है। आपकी, मुझे ऐसा लग रहा है कि यूनिवर्स आपसे, आपके परमात्मा आपसे खुद यहाँ पर आपसे कनेक्टेड हो रहे हैं। ओके, ये एक बहुत बड़ा साइन है आपके लिए कि अब आप किसी भी, अगर आप अपने आप को अकेला समझते हो तो यहाँ पर आप अकेले नहीं हो। अभी तक पास्ट में शायद आप अपने आप को बहुत ज़्यादा अकेला मानते थे, लेकिन यहाँ पर आपके ईश्वर, आपके परमात्मा ने, ओके, आपकी बहुत हीलिंग करी है, बहुत आपका कनेक्शन एक गहरा बना है और आपको बहुत नॉलेज दे दी, बहुत ज्ञान आपको दे दिया है। आप कहीं ना कहीं एक टाइम पर आप बहुत ज़्यादा, मतलब आपकी ऊर्जा ऐसी थी स्टक वाली, ब्लॉकेज वाली थी, जहां आप अपने ऊपर विश्वास नहीं कर पा रहे थे, ठीक है।
आपको अपनी अपने जहन, अपनी इंट्यूशन, अपनी अंतरात्मा से डिस्कनेक्टेड थे, लेकिन यहाँ पर आपको जो भी आपको मिल रहा है वो आपके खुद के भीतर से ही यहाँ पर मिल रहा है। इसलिए मुझे यहाँ पर ये जो मैसेज आया था आपके लिए पाइल नंबर वन कि आपको जो भी करना है आपको खुद को ही यहाँ पर करना है, क्योंकि परमात्मा आपको यहाँ पर गाइडलाइंस देंगे, आपको रास्ता दिखाएंगे। इसलिए आपको क्यों, क्योंकि आपकी इंट्यूशन, आपकी अंतरात्मा वो ईश्वर के साथ बहुत कनेक्टेड है। ओके, आपकी, आपकी आत्मा के पास सब कुछ है, सब कुछ है यहाँ पर। आपको बोला जा रहा है पीस में रहना है, शांति में रहना, अपनी इनर वॉइस को सुनने की कोशिश करो। अब आप बेचारे नहीं हो, आपका भाग्य उदय हो रहा है, आपको ही हर काम करने की जरूरत है। किसी के ऊपर बिलीव नहीं करना, किसी के ऊपर विश्वास नहीं करना, सिवा अपने खुद की अंतरात्मा के, क्योंकि आपकी अंतरात्मा की आवाज आपके परमात्मा की आवाज है। वही आपको सॉल्यूशन दे रही है, वही आपका भाग्य उदय कर रही है, वही आपको सही रास्ते पर लेकर जा रही है। ओके, आपको हर तरह का नॉलेज है आपके पास में, हर तरह का ज्ञान है, लेकिन उसे फील कर से कैसे करोगे, उसे महसूस कैसे करोगे जब तक आप अपने आप से कनेक्टेड नहीं होगे। या आपकी सोल है, देख रहे हो उसके पास, उसके पास सब कुछ है, क्या नहीं है आपके पास, सब कुछ है। एक टाइम पर कुछ नहीं था, लेकिन एक टाइम पर आप पूरे भरे हुए हो ज्ञान से, नॉलेज से, इंट्यूशन, बहुत साइकिक हो, बहुत पावरफुल एनर्जी है आपकी। तो ये एक भाग्य उदय है कि जहां आपके पास सब कुछ है। Okay, ace of swords, yes, ace of swords, बहुत बड़ी विक्ट्री, बहुत बड़ी क्लियरिटी, बहुत बड़ी सच्चाई जो कि आपकी है। ये आपकी विक्ट्री है, आपकी सच्चाई है और आपकी क्लियरिटी अगेन यहां पर की है। एक सोर्स, आपको यहाँ पर आपका भाग्य उदय हो रहा है। ये कार्ड इस चीज को प्रूफ कर रहा है, जैसे चिल्ला चिल्ला कर बोल रहा है कि यस I am powerful, मैं, मैं वीक नहीं हूं, मैं वीक नहीं हूं, मैं कमजोर नहीं हूं, मैं बहुत स्ट्रांग हूं, मेंटली मैं बहुत स्ट्रांग हूं। ओके, क्योंकि आपको, आप अपने ऊपर विश्वास कर रहे हो। ओके, तो यहाँ पर आपके लिए ये बहुत बड़ी आपका भाग्य उदय हो रहा है, यहाँ पर बहुत बड़ी विक्ट्री आपको मिल रही है। डेफिनेटली यहाँ पर आप किसी एक ऐसी न्यू बिगनिंग में कह सकती हूँ, जैसे आपका एक नया जन्म है, आपका भाग्य उदय हो रहा है, तो वहां पर आप भी कहीं ना कहीं आपकी भी अपनी ऊर्जा को लेकर आप आगे बढ़ रहे हो। जो भी आपका पु-, पुराना पैटर्न था उसे आपने रिलीज कर दिया है। आपकी, आपके जो थॉट्स होंगे, आपकी जो साइकिक ऊर्जा है वो आपको काफ़ी हेल्प कर रही है। आपका निर्णय, डिसीजन ही आपके लिए सर्वोपरि है। ओके, आप सिर्फ अपने निर्णय डिसीजन से आगे बढ़ो, आपका निर्णय डिसीजन ही आपको भाग्य उदय की तरफ यहाँ पर लेकर जा रहा है। Pile number one. Okay, king of cups, king की ऊर्जा आ गई। ये क्वीन ऑफ कप्स था, ये किंग ऑफ कप्स है। जैसे आपकी मस्कुलाइन एनर्जी और फेमिनाइन एनर्जी वो बहुत बैलेंस है, बहुत बैलेंस है यहाँ पर। ओके, अंदर से आप, आप बहुत चीज़ों को आप हील कर चुके हो, अपना, आपने अपने आप को भर चुके हो, या कुछ पैटर्न्स था जहाँ पर आप अपने आप को ब-, मतलब खाली समझते थे। ओके, तो वो यहाँ पर भरा हुआ है आपका। ओके, एंड आपको, आपको यहाँ पर क्या साइन और मिलेंगे? आपको बहुत सारा आ, मतलब आप कुछ रीड कर रहे हो, कुछ यहाँ पर लर्न कर रहे हो, कुछ सीख रहे हो आप यहाँ पर, जैसे आपकी स्किल, आपकी नॉलेज बढ़ रही है यहाँ पर। यहाँ से आपका भाग्य उदय हो रहा है, क्योंकि शॉर्ट्स के कार्ड नॉलेज को बताते हैं। आपकी नॉलेज बढ़, बढ़ रही है यहाँ पर। जितना ज़्यादा आप पीस में रखोगे उतनी ही आपकी नॉलेज, आपका ज्ञान, आपकी स्किल पावर वो बढ़ती मुझे यहाँ पर नज़र आ रही है। आप काफ़ी बुक में आपका इंटरेस्ट जाएगा, काफ़ी आप कुछ ऐसा लर्न कर रहे हो, ऐसा कुछ सीख रहे हो जिसकी वजह से आपके करियर में कुछ ग्रोथ डेफिनेटली हो रही है। ये आपके भाग्य उदय के वो हैं जहाँ पर आप अपना करियर, करियर संवारने में आप लगे हुए हो। ओके, साइड आउल यहाँ पर, हम्म, यस, आपके भाग्य उदय के सबसे बड़ा संकेत आपको आउल बहुत नजर आएँगे। ओके, यहाँ पर जैसे उदय हो रहा है, यहाँ पर माँ लक्ष्मी की भी कृपा है आपके ऊपर, यहाँ पर धन वर्षा भी है। ओके, यहाँ पर आउल अगेन आपकी साइकिक पावर को बता रहा है। आपकी अगर आप अपने ऊपर, अपनी विद्या पर, अपनी इंट्यूशन पर या अपनी नॉलेज पर आप विश्वास नहीं कर पा रहे थे तो वो आपकी बढ़ रही है। आप, मुझे ऐसा लग रहा है ना कि आप वो, अ, जो भी साइकिक होते हैं, ठीक है, जिनकी इंट्यूशन काफ़ी हाई होती है, उनकी ऊर्जा रात में बहुत बढ़ जाती है। जैसे आपकी इंट्यूशन पावर रात में बहुत हाई हो जाती होगी, रात में बहुत जल्दी एनर्जीज को आप कैच करते होगे, रात आपके लिए बहुत ज़्यादा मतलब मायने रखती होगी, क्योंकि आउल, क्योंकि यहाँ पर एक आउल ही ऐसा पक्षी है जो रात को देख सकता है। तो आपके पास एक ऐसी पावर है, ऐसी शक्ति है जिसका उदय हो रहा है यहाँ पर। अभी तक वही ब्लॉक थी। ओके, आपकी स्किल, आपकी नॉलेज, आपकी साइकिक पावर, ये जैसे ये बढ़ रही है, ये एक बहुत ही अलग रूप में आपकी बाहर निकल कर आ रही है और यहीं से ही आपका भाग्य उदय हो रहा है और ये बहुत साइन आपको मिलेंगे डियर।
ओके, एम्पावर फोनिक्स आपके लिए जो मैंने यहाँ पर बोला कि आपका अगेन यहाँ पर आप मुझे पाइल नंबर वन आपको ब्लू कलर बहुत नज़र आएगा चारों तरफ, ठीक है। यहाँ पर जो मैं देख रही हूँ एम्पावर, आपका सोलर प्लेक्सस चक्रा, ओके, आपकी क्रिएटिविटी, आप शायद उसे बहुत सारी चीज़ों को आप फिर से अगेन जन्म दे रहे हो। ओके, आपके अंदर बहुत बड़ा हुनर छुपा हुआ है, आपकी क्रिएटिविटी, आप शायद किसी चीज़ को आप अभी तक सीरियसली नहीं ले रहे थे, लेकिन अब आप सीरियसली ले रहे हो, क्योंकि यहीं से आपका भाग्य उदय होना है। आपके अंदर बहुत क्रिएटिविटी छुपी हुई है और उस क्रिएटिविटी को, उस हुनर को आप अपने करियर में ऐड करने वाले हो। ओके, हाँ, सेंसिटिव सोल, मैंने बोला ना यहाँ पर आप बहुत सेंसिटिव सोल हो, बहुत इनोसेंट, बहुत मासूम। ओके, तो यहाँ पर आपके लिए बोला जा रहा है कि आप अपनी आ, थोड़ा सा मेडिटेशन करोगे, ध्यान करोगे, तो आप अपनी एक हेल्दी बाउंड्री सेट करके रखोगे, ठीक है। जितना ज़्यादा आप अपनी इंट्यूशन को सुनोगे, उतनी ही ज़्यादा आप अपने आ, अपने आप को एक स्ट्रॉन्ग फील कराओगे। ओके, आपकी साइकिक, अगर आप चाहते हो कि आपकी इंट्यूशन हाई रहे, आपके पास जो स्पिरिचुअल गिफ्ट्स हैं, आपकी थर्ड आई ओपन है, अगर आप चाहते हो कि आप सेफ रहो, सुरक्षित रहो, तो यहाँ पर बोला जा रहा है कि आपको अपना एक दायरा मेंटेन करने की ज़रूरत है यहाँ पर। ओके, वरना अदरवाइज बहुत बहुत चीज़ें ऐसी होती हैं जहाँ पर आ, हमें उन सब चीज़ों को बाद में पता चलता है। ओके, एंड यहाँ पर यस डॉल्फिन्स आ रहा है। यहाँ पर आपके लिए बोला जा रहा है आपको आ, पानी बहुत नज़र आएगा। पानी से एक आपके लिए जो साइन होगा आपके भाग्य उदय का, यहाँ पर आपकी तरफ हीलिंग बहुत आ रही है डियर। ये साइन है आपके लिए कि जितना ज़्यादा आप अपनी हीलिंग करोगे, ठीक है, उतनी ही आपकी साइकर साइकिक पावर आपकी बढ़ेगी, उतने ही आपको सही डायरेक्शन में आप, आप जा पाओगे और वहीं से आपका भाग्य उदय होगा। एक बहुत ज़बरदस्त हीलिंग आपकी चल रही है यहाँ पर, जो कि आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है इस टाइम पर। अगर आपको सोने का मन कर रहा है, अगर आपको आ, किसी भी चीज़ में आपका, आपका सर बहुत घूम रहा होगा, आपके सर में कुछ चीज़ें ऐसी हो रही होंगी कि जहाँ पर आपको कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है, तो ये आपकी स्टक की एनर्जी है, ठीक है। तो आपकी हीलिंग हो रही है यहाँ पर, तो आपके लिए बोला जा रहा है कि आप रिलैक्स करो, ठीक है। हीलिंग आपकी तरफ यहाँ पर सेंड हो रही है। विजडम आपकी तरफ यहाँ पर जितना ज़्यादा आप रेस्ट करोगे उतनी आपको विजडम आ रही है। और आ, सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर बोलना है, आप हो सके तो पानी के साथ वाटर हीलिंग जो होती है, वाटर के साथ आपको मेडिटेशन यहाँ पर करने की ज़रूरत है, ठीक है। पानी आप ज़्यादा से ज़्यादा पियो या ऐसी जगह पे जाओ जहाँ पर झरना है, नदी है, वहाँ से आप बहुत ज़्यादा आप अपने आप को पीस में महसूस करोगे, शांति में आप महसूस करोगे। ओके डियर, तो मैं यहाँ पर बस टू कार्ड्स और लूँगी आपके लिए। Thank you, thank you so much. Okay, time machine, yes time machine. मैंने बोला ना समय, जब हमारा समय आता है, जब हमारे भाग्य उदय का समय आता है डियर, तो वहाँ पर हम चाहे कहीं पर भी फंसे क्यों ना हो, समय हमें वहाँ पर लेकर जाता ही जाता है जहाँ पर आपका भाग्य उदय होना है। तो यस, वो समय आपका आ चुका है कि आपका भाग्य उदय होने से कोई नहीं रोक सकता। ओके डियर, तो यहाँ पर समय आपके लिए समय बहुत मायने रख रहा है। तीन नंबर का कार्ड है माइंड बॉडी सोल। आपका यहाँ पर आपके लिए आ, तीनों एक अलाइनमेंट में आपको लाने की यहाँ पर ज़रूरत है। ओके, तो यहाँ पर चीज़ें टाइम के अनुसार चल रही हैं, समय के अनुसार आपके साथ ये हो रहा है। ओके, तो यहाँ पर जो कुछ भी हो रही है चीज़ें, आपको बस उसे होने दो। किसी भी चीज़ के बारे में स्ट्रक होने की ज़रूरत नहीं, परेशान होने की ज़रूरत नहीं, बस रिलैक्स करो, मेडिटेशन करो एंड सरेंडर करो। जो होगा वो यूनिवर्स के हिसाब से ही यहाँ पर होगा, टाइम के अनुसार यहाँ पर होगा। और आपको जो भाग्य उदय हो रहा है उसके साइन आपको समय, आपको वॉच भी आपको बहुत ज़्यादा नज़र आएंगे, ठीक है। अगर आप वॉच, अगर आप अपनी कलाई में वॉच डालकर रखोगे तो आपके लिए बहुत अच्छा है। आपका जैसे कहते हैं ना कि आपका भाग्य उदय हो रहा है, तो वहाँ पर आपके लिए वॉच, जितना ज़्यादा आप वॉच को देखोगे या आप अपनी कलाई में रखोगे, वो उतना ही आपके लिए भाग्य उदय होता चला जाएगा। ओके, एंड यहाँ पर अर्थ मैजिक, यस, कुछ मुझे ऐसा लग रहा है ना कि आप अभी तक आपकी जो ऊर्जा थी वो जैसे आ, जैसे कहते हैं ना कि आ, <laughs> जो चीज़ें जहाँ होनी चाहिए वो वहाँ नहीं था। ओके, जैसे अभी तक आप उल्टे लटके हुए थे, जैसे सर ऊपर होना चाहिए, पैर नीचे होने चाहिए, तो सही मायने में अब आप सही डायरेक्शन में जा रहे हो और सही सोच रहे हो, सही यहाँ पर कर रहे हो। अर्थ मैजिक, जैसे आपके आ, आपके पैर थिरकते हुए मुझे यहाँ पर नज़र आएंगे। आप मुझे ऐसा लग रहा है कि आप डांसर हो, म्यूज़िक लवर हो, आपको डांस करना काफ़ी अच्छा लगता है, ओके। और अर्थ मैजिक, जैसे अर्थ की ऊर्जा को आप रिसीव कर रहे हो, नंबर वन का कार्ड है यहाँ पर। तो डेफिनेटली आपके लिए आपके लिए बोला यही जा रहा है कि जितना ज़्यादा आप अर्थ से कनेक्टेड रहोगे या आप अपनी ऊर्जा को बैलेंस करने के लिए थोड़ा सा आप नंगे पैर चलो, ठीक है। कहीं पर भी सड़क पर भी आपको या गार्डन में आपको अर्थ की ऊर्जा को रिसीव करने की ज़रूरत है, ज़्यादा से ज़्यादा उसे रिसीव यहाँ पर करो। और और ये ये समय आ चुका है आपका, टाइम के अनुसार सारी चीज़ें हो रही हैं, आपकी हीलिंग की जा रही है बहुत बहुत ऊपर से नीचे तक, ठीक है। तो यहाँ पर आप थोड़ा सा नंगे पैर पार्क में, गार्डन पे, सड़क पर, क्योंकि यहाँ पर चीज़ें बहुत बहुत अलग वे में आपकी हीलिंग यहाँ पर हो रही है, ठीक है। जैसे अर्थ की ऊर्जा को भी आपको रिसीव करने की ज़रूरत है। ओके डियर, तो पाइल नंबर वन ये थी आपकी रीडिंग। आई होप आपसे रेजोनेट हो। अगर होती तो please like, comment, subscribe and thank you, thank you so much and bye. जय श्री कृष्णा, राधे राधे, हर हर महादेव। पाइल नंबर टू, तो जिसने भी ये 25 नंबर का कार्ड चूज़ करा है उसकी रीडिंग मैं यहाँ पर स्टार्ट कर रही हूँ। Pile number two, please video को लाइक, कमेंट, सब्सक्राइब जरूर करना। और जिसे भी पर्सनल रीडिंग चाहिए, मैंने अपना व्हाट्सअप नंबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर रखा है, तो वहाँ से आप देख सकते हो। पाइल नंबर टू, आपका भाग्य उदय हो रहा है, इसके यूनिवर्स आपको कौन से साइन देने वाले, कौन से संकेत यहाँ पर देने वाले। बर्ड, आपको बर्ड बहुत नज़र आएंगे और ये बर्ड कोई आ, ऐसे बर्ड नहीं होंगे जिसे आप रोज़ देखते हो। ये बर्ड ऐसे होंगे, बहुत कलरफुल होंगे और मुझे ऐसा लग रहा है ना कि कलरफुल फेदर्स ना फेदर्स के साथ आप इन्हें देखोगे जो कभी नहीं देखे होंगे। ऐसे बर्ड आपको देखने के लिए मिलेंगे, इनकी आवाज़ें आपको बहुत सुनने के लिए मिलेंगी। आप अचंभित हो सकते हो, उन्हें बड़ी हैरानी से आप देख सकते हो कि ये कौन सा बर्ड है जो आपके कानों में अपनी आ, अपनी आवाज़ को डालना चाहता है। आपके आ, आपके कानों में आ, जैसे बर्ड की आवाज़, ये इन बर्ड की आवाज़ बहुत आएगी आपके कानों में। जैसे आपको हर वक्त ऐसा लगेगा कि आपके बर्ड स्पिरिट आपको कुछ कहना चाहते हैं, आपसे कनेक्ट होना चाहते हैं, ओके। आपको फेदर्स बहुत मिलेंगे, ये आपके भाग्य उदय का एक साइन है। और ये जो बर्ड मिलेंगे आपको, हो सकता है ये ग्रीन ग्रीन या पर्पल कलर के हो सकते हैं, ज़्यादा ग्रीन और पर्पल ही हो सकते हैं। यहाँ पर बहुत छोटे-छोटे से होंगे ये, ठीक है। और चिड़िया भी हो सकती है, जैसे कलरफुल, जितनी कितनी सुंदर सुंदर चिड़िया होती हैं, ये अचानक सडनली आपको कहीं बैठी हुई दिख जाएंगी या इनकी चहचहाने की आवाज़ आपको यहाँ पर आएंगी। सेकेंड, आपको यहाँ पर आपके भाग्य उदय के यूनिवर्स ये साइन आपको खुद यूनिवर्स में देंगे यहाँ पर। मतलब ये आकाश, ओके, आ, बादल, आपको बादल में बहुत आकृतियाँ यहाँ पर नजर आएंगी, अलग-अलग तरह की आकृतियाँ नजर आएंगी। हो सकता है आपको, आ, त्रिशूल, मुझे जो मेरे चैनल मैसेज हो रहा है यहाँ पर त्रिशूल आपको नजर आएगा। आपका भाग्य उदय होने का संकेत है यहाँ पर कि त्रिशूल, त्रिशूल की तो जो तीन डंडियाँ होती हैं, वो तीन जो होते हैं ना, वो क्या है? वो हमारी इंगला पिंगला और सुषुम्ना नाड़ी होती है त्रिशूल का, ठीक है। तो यहाँ पर ये साइन आपको दिए जाएंगे डियर, ओके। जैसे यहाँ पर आपको वेलकम करने के लिए बोल रहे हैं, कुछ ब्लेसिंग्स आपकी तरफ यहाँ पर आ रही है तो उन्हें वेलकम यहाँ पर करना है। आपको फेदर बहुत नजर आएंगे, कलरफुल फेदर आपको बहुत ज़्यादा मिलेंगे, ओके। और ये मुझे ऐसा लग रहा है ना कि आपको, आ, नाइट है ना, या हो सकता है सुबह की ऊर्जा, जैसे morning, early morning, early morning जब हल्के हल्के तारे निकलते हुए होते हैं, ओके, जब चिड़िया की आवाज़ें आती हैं, वो हमारे कानों में आकर कुछ कहना चाहती हैं, तो ये ऐसे साइन आपके, आपको मिलेंगे जब आपका भाग्य उदेगा, उदय होगा। तो इन सब चीज़ों से आपको थोड़ा सा कनेक्ट होने की ज़रूरत है, थोड़ा सा ध्यान देने की ज़रूरत है आपको। Thank you. सात नंबर का कार्ड है, टू प्लस फाइव सेवन। तो यहाँ पर पाइल नंबर टू आपको यूनिवर्स मतलब तीन से, सॉरी साढ़े तीन से साढ़े चार के बीच में आपकी आंखें खुलेंगी, ओके, आपकी आंखें खुलेंगी, आपको उठाया जाएगा। ये साइन है आपके लिए। जैसे कुदरत यूनिवर्स आपको बोल रहे हैं अब उठो, उठने का वक्त आ चुका है, जागो, आपका भाग्य जाग रहा है तो आपको भी जागना है। अब वो सुना है ना, जो सोवत है वो खोवत है, जो जागत है वो पावत है। तो अब आपको जागना है क्योंकि आपका भाग्य उदय हो रहा है। बहुत सो लिए, बहुत रेस्ट कर लिया। अब आप ये भी देखोगे कि अर्ली मॉर्निंग आप पहले सोते ही रहते थे सात सात आठ आठ बजे तक, ओके, लेकिन आप यहाँ पर अब जो मैं टाइमिंग देख रही हूँ आपका फोर थर्टी या फाइव के बीच में आप उठना शुरू कर दोगे, जैसे आपकी बॉडी आपको अलाउ कर रही है, ओके। <laughs> डेथ बहुत बड़ा एक ट्रांसफॉर्मेशन, चेंजेस, बदलाव आपके जीवन में यहाँ पर आपका भाग्य उदय हो रहा है। इससे बड़ा सबूत तो यूनिवर्स आपको क्या देगा यहाँ पर, ओके, क्या देगा वो यहाँ पर कि ये एक भाग्य उदय, भाग्य उदय का मतलब यहाँ पर आपका जो भी आपके कुछ, मुझे ऐसा लग रहा है ना कि कुछ आपके आ, कुछ चीज़ों को शायद आपने ऐसा कर रखा था ना कि कुछ ऐसा ऋण, पता नहीं क्यों मुझे ऋण सुनाई दे रहा है यहाँ पर, किसी तरह का कोई ऋण आपने चुकता किया है अभी तक। अभी तक आप सिर्फ सोए हुए थे, ओके, आप अपनी जैसे अपनी हर चीज़ को भूले बैठे हुए थे, लेकिन यहाँ पर जाग रहे हो, और जब जाग रहे हो तो आपकी पावर के साथ जाग रहे हो, ओके, आपकी ब्लेसिंग्स के साथ यहाँ पर जाग रहे हो आप। बहुत मुझे ऐसा लग रहा है ना कि आपकी पावर को देखकर और आपकी, आप जिस अंदाज में हो, ठीक है, उसको देखकर बहुत आश्चर्यचकित आपको भी फील होगा और दूसरों को भी यहाँ पर फील होने वाला है, क्योंकि यहाँ पर मुझे ऐसा लग रहा है ना कि आपने बहुत चीज़ों को आपने अपना शायद ऋण समझकर चुकता यहाँ पर करा है। एक मुझे ये भी फील हो रहा है कि कहीं ना कहीं आपने जैसे आपके साथ बहुत बहुत लोगों ने गलत करा है, आपका फ़ायदा उठाया है, क्योंकि यहाँ पर थ्री ऑफ सॉर्ड्स का कार्ड है, तो आपका फ़ायदा बहुत उठाया है, आपको बहुत हर तरीके से आपको मुझे ऐसा लग रहा है ना कि आपका स्तर नीचे गिराने की यहाँ पर कोशिश करी है, लेकिन अभी तक मुझे ऐसा लग रहा है ना कि जैसे आप उनका उसका मुकाबला करने के लिए आप सक्षम नहीं थे, ओके, लेकिन यहाँ पर आप जिस अंदाज से अपने आप को बदल रहे हो, जिस अंदाज से अपने आप को चेंज कर रहे हो, तो यहाँ पर पहले आप किसी का मुकाबला नहीं कर पा रहे थे, लेकिन लोग अब आपका मुकाबला नहीं कर पाएंगे, क्योंकि ये जो भाग्य उदय हो रहा है ये आपके लिए मतलब ये कुदरत, यूनिवर्स आपको, आपको बहुत पावरफुल बना रहा है, आपकी सारी चीज़ों को जागृत किया जा रहा है, ओके। यहाँ पर आपकी, आपने बहुत जैसे गलत चीज़ें आप अपनी लाइफ से निकाल चुके हो, बहुत बहुत, वो कुछ भी हो सकता है, कुछ नेगेटिविटी भी हो सकती है, कुछ ऋण भी हो सकते हैं, कुछ लोग भी हो सकते हैं, कुछ भी हो सकता है यहाँ पर। यहाँ पर जितना आपको चाहे वो कुछ भी रिलीज निकालना था, साफ सफाई करनी थी, जितना भी किसी चीज़ को let go करना था, वो सब कर चुके हो यहाँ पर। अब जो मैं देख रही हूँ आपको, वो यही देख रही हूँ कि अब आप रेडी हो, तैयार हो कि जो बदल रहा है, जो बदल रहा है, भाग्य उदय हो रहा है, तो डेफिनेटली वो एक बहुत बड़े बदलाव के साथ आ रहा है आपका, ओके। तो उसके लिए आप, मुझे ऐसा लग रहा है ना कि बहुत अलग ढंग से, अलग अंदाज से आप अपने आप को दिखा रहे हो यहाँ पर, ओके। जैसे आपकी, मुझे ऐसा लग रहा है ना, आपने अपनी हर बुराई को ख़त्म कर दिया है, उन लोगों को, ऐसे बुरे लोगों को अपनी लाइफ से निकाल दिया है, जैसे आपने एक बुराई पर अच्छाई की जीत, जैसे आपके, अ, आपको मतलब जो आपने करा है पाइल नंबर टू, वो इतना आसान नहीं था। ये जो ये जो ब्लॉकेज थे आपके अंदर, ये जो जो भी आपने रिलीज करा है, वहाँ पर आपने जैसे पल पल टूटे हो, पल पल बिखरे हो आप यहाँ पर, लेकिन फिर भी आप कहीं ना कहीं आप अपनी पावर को जानते थे, आप आप अपनी शक्तियों को जानते थे कि आप कोई नॉर्मल सोल तो नहीं हो, आप बहुत पावरफुल हो, बहुत ब्लेस्ड सोल हो। डेथ मतलब यहाँ पर डेथ एक पुनर्जन्म, ओके, जैसे सब कुछ अंत हो चुका है, हर चीज का अंत, जो भी आपके लिए सही नहीं था, जो आपके लिए आपको हानि दे रहा था, आपको नुकसान दे रहा था, तकलीफ दे रहा था, उसका अंत हो चुका है यहाँ पर। आपके अंदर या इर्द गिर्द जो भी बुराइयां थी सबका अंत हो चुका है और एक नया एक जन्म यहाँ पर हुआ है आपका, यहाँ पर आपका भाग्य उदय हो रहा है। तो ये जो एक साइन, सबसे बड़ा साइन क्या होगा आपके खुद के भीतर होगा यहाँ पर, कि आप जिस अंदाज से, ओके, जिस अंदाज से आप हो वो कोई मुकाबला नहीं कर पा रहा है आपका, क्योंकि आप पहले जितना आपने अपने आप को कमज़ोर समझा है, अपने आप को आपने खुद समझा है, दूसरों ने समझा है, उतने ही आप पावरफुल बाहर निकल कर आ रहे हो, ओके। और सेकेंडली मुझे ये जो आपको साइन जो मिलेंगे यहाँ पर, सच बता रही हूँ पाइल नंबर टू के लोग जहाँ से भी आप गुजरोगे ना, वहाँ से आपके मतलब <laughs> आपको कोई रोक नहीं सकता, आपको कोई रोक नहीं सकता। और दूसरी बात यहाँ पर साइन ये मिलेंगे, जिन लोगों ने भी आ, आपके साथ गलत करा है वो आपसे माफ़ी मांगेंगे, ओके। और कोई आपको रोकने भी कोशिश करेगा तो आपका जैसे आपका रूप अलग होगा यहाँ पर, आप उन लोगों को ऐसा करारा जवाब देकर आप आगे की तरफ यहाँ पर निकलोगे जैसे कोई आंधी तूफान कोई आपको रोक नहीं सकती है। आपका अंदाज अलग है डियर, ओके। एस ऑफ कप्स, ये बहुत बड़ी, मतलब मुझे ऐसा लग रहा है ना कि आपके लिए अनकंडीशनल कुदरत का, परमात्मा का, यूनिवर्स का अनकंडीशनल ब्लेसिंग्स आपकी तरफ यहाँ पर आ रही हैं, ओके। वो जब देता है ना तो छप्पड़ फाड़ कर देता है। मुझे ऐसा लग रहा है ना कि ये जो आपने, आपका सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कनेक्शन किसके साथ रहा है, आपके बर्ड स्पिरिट, आपके बर्ड स्पिरिट इस जर्नी में आप आए हो ना, तब से लेकर शुरुआत से लेकर अंत तक आपके बर्ड स्पिरिट आपके साथ में यहाँ पर रहे हैं। आपका बर्ड के साथ बहुत गहरा रिश्ता है, वो आपको बहुत अनकंडीशनल प्रेम करते हैं, उसी की वजह से आपकी हीलिंग हुई है, ओके। आपका हार्ट चक्रा हील हुआ है, आपके हृदय में जो भी दर्द था, पेन था, वो यहाँ पर निकला है।
ओके, आपने बर्ड को आप बहुत ज़्यादा मतलब आपने उनको प्रेम दिया है, उनको दाना पानी, उनके साथ आपने एक कनेक्शन स्थापित यहाँ पर करा है, तो उनकी ब्लेसिंग्स यहाँ पर आपको आ रही हैं डियर। ओके, मुझे ऐसा लग रहा है ना कि आपको बहुत आ, एक या दो दिन पहले, क्योंकि आज पूर्णिमा भी है, शरद पूर्णिमा भी है, इस बीच आपकी हीलिंग भी हुई होगी, आपको बहुत रोना आया होगा, बहुत रोए होगे आप यहाँ पर अभी अभी हाल फिलहाल में यहाँ पर। ओके, क्योंकि मुझे ऐसा लग रहा है ना कि आपके आ, आपके ऊपर के चक्रास में कुछ ब्लॉकेज थे डियर, तो वो आपके बर्ड स्पिरिट ने यहाँ पर हील कर रहे हैं। ओके, क्योंकि समय है, भाग्य उदय हो रहा है यहाँ पर आपका, तो वो वो चाहते हैं कि आप हर चीज़ को रिलीज़ कर दो और जो फ्यूचर में आप जो जो आप निकल कर आ रहे हो बाहर, जिस अंदाज से आप चल रहे हो, ओके, वो अलग ही है, वो अनोखा ही है, वो देखने लायक है। तो वहाँ पर कोई गुंजाइश नहीं होनी चाहिए, पास्ट का कुछ भी वहाँ फ्यूचर में नहीं होना चाहिए। ओके, द हैंगमैन, वो आपको पूरा बैलेंस करना चाहते हैं। यस, द स्टार ने बोला ना आपको यहाँ पर। यूनिवर्स के साथ आपका बहुत गहरा रिश्ता है, यूनिवर्स के साथ। मैंने बोला ये सुबह की ऊर्जा, अर्ली मॉर्निंग, अर्ली मॉर्निंग यहाँ पर आपके लिए बहुत अच्छा समय है डियर। उठो, जो तारे टिमटिमाते रहते हैं ना, उससे कनेक्शन स्थापित करो आप, ताकि आप यहाँ पर, यहाँ पर भाग्य उदय, आपका भाग्य तभी उदय होगा डियर। ओके, ये इस चीज़ को समझ जाओ आप, और ये साइन आपको वो दे रहे हैं। Thank you यूनिवर्स, thank you so much. Okay, five of cups, five of cups यहाँ पर यूनिवर्स आपको बोल रहे हैं रोने की ज़रूरत नहीं है, परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आप जिस चीज़ का आप दुख जता रहे हो, ओके, जिस चीज़ का आपको दुख है, दर्द है, पेन है, यहाँ पर आपके लिए अब ऐसा कुछ आपकी लाइफ में आ रहा है, ऐसा कुछ आ रहा है आपकी लाइफ में जहाँ पर पुराने जो भी पैटर्न्स हैं वो सब हील हो रहे हैं आपके। ओके, सिर्फ यहाँ पर आपके लिए बोला जा रहा है कि आप अपने आप को बैलेंस रखो। ओके, और जो आ रहा है यूनिवर्स एंजल्स का अनकंडीशनल प्रेम आ रहा है आपके लिए, उसे आप रिसीव यहाँ पर करो, क्योंकि आपके लिए बोला जा रहा है कि ज़िंदगी ख़त्म नहीं हुई है आपकी।
जो पास्ट में हुआ आपके साथ यहाँ पर उसे सब कुछ मत समझो, वो तो एक क्षण भर का कुछ था आपका जिसे आपने क्लियर यहाँ पर करा है। वो आपको, वो आपको सिर्फ दर्द देने आया था, क्षण भर के लिए आया था, दर्द दे के वो चला गया। लेकिन अब जो आपको मिलने वाला है वो आपका अपना है और उसी से ही आपको खुशी मिलेगी, हैप्पीनेस मिलेगी। तो यहाँ पर बोला यही जा रहा है कि अपनी, अपने ऊपर विश्वास करो, यूनिवर्स के ऊपर विश्वास करो। ओके, आपके बर्ड, फिर अगेन आपके लिए बर्ड, आपका भाग्य उदय हो रहा है, इसके साइन आपके बर्ड इर्द गिर्द बहुत रहेंगे, आपके बहुत रहेंगे डियर। पिजन, वाइट कलर के पिजन आपको नजर आएंगे, ये बहुत हॉर्स आपको नजर आ सकते हैं। Okay, king of pentacles, king of pentacles, यहाँ पर आपके लिए बोला जा रहा है कि जो आप अपनी लाइफ में चाहते हो, किस तरीके से आप अपने आप को देखना चाहते हो, बस उस तरीके से आप अपने आप को देखना स्टार्ट कर दो, उस तरीके से आप अपने आप को सोचना यहाँ पर शुरू कर दो, क्योंकि भाग्य उदय हो रहा है डियर। अब आपको अपनी लाइफ में ये नहीं समझना है कि आप किसी भी चीज़ को स्थापित नहीं कर सकते हो, ठीक है। आप हर चीज़ को स्थापित यहाँ पर कर सकते हो। आप बहुत ज़्यादा मतलब यहाँ पर आ, आप अपनी मतलब हर चीज़ को आ, मुस्कुरा कर लेना सीखो। आप मुझे ऐसा लगता है रोते बहुत हो, तो यहाँ पर मुस्कुराना भी आपके लिए बहुत अच्छा है, ठीक है। एंड यहाँ पर फाइव ऑफ सॉर्ड्स, यस, आपके लिए आपका भाग्य उदय हो रहा है। इसके क्या साइन है आपको? सबसे बड़ा साइन यहाँ पर आपके लिए क्या है कि जो हो चुका है उसे भूलो और आगे बढ़ो। पास्ट में जाने की, सोच विचार करने की यहाँ पर ज़रूरत नहीं है। क्यों हुआ, किस लिए हुआ, उसने मेरे साथ ऐसा क्यों करा, क्या उसको जस्टिस मिलेगा या मुझे मिलेगा कि नहीं, इन सब चीज़ों में मत पड़ो। जो आ रहा है उसे रिसीव यहाँ पर करो, ठीक है। आपके लिए बोला जा रहा है कि आप अगर जो भी आपके, जिसने भी आपको कमज़ोर समझा, जिसने भी आपका दिल दुखाया, वो सब आपकी लाइफ से यहाँ पर जा चुके हैं, ठीक है। कोई अब आपकी लाइफ में ऐसा नहीं है जो आपको दर्द देगा, तकलीफ देगा, क्योंकि ये लोग आपको सिवा दर्द तकलीफ को कुछ दे नहीं सकते। सेवन ऑफ पेंटिकल्स, जो आप सोच रहे हो वो बहुत जल्दी आपको यहाँ पर मिलने वाला है, ठीक है। एंड uh, यहाँ पर thank you यूनिवर्स, thank you so much. Yes <laughs> ये मैंने पाइल ही बनाया था। यस, आपको पाइल नंबर टू, आपके भाग्य उदय होने का आपको क्या साइन मिलेंगे यहाँ पर? मतलब मुझे जो लग रहा है आपको कि आप अपनी हर चीज़ को बहुत गहराई से देखने वाले हो, आप अपने आप से बहुत प्रेम करने वाले हो, आप सबसे पहले आप अपने आप को रखने वाले हो। अगर आपके सामने कोई कोई चॉइस आपको दे दी जाए कि बताओ आपको क्या करने की ज़रूरत है, ठीक है, तो वो जो गलती आप पहले करते थे वो दोबारा नहीं दोहराओगे। आप यहाँ पर आप पहले अपने आप को प्रायोरिटी दोगे, आप पहले अपने ऊपर काम करोगे, पहले अपने आप को यहाँ पर देखोगे, क्योंकि आपके लिए बोला यही जा रहा है कि जो कुछ आ रहा है अभी वो आपके लिए आ रहा है, ठीक है। एंड यहाँ पर द डीप ब्रीथ, यस, या आपके लिए भाग्य उदय हो रहा है, इसका सबसे बड़ा साइन सबूत क्या आ रहा है आपके लिए? आप, मुझे ऐसा लग रहा है ना, आप अपने अंदर, हम्म, आप अपने अंदर सबसे बड़ा काम क्या होता है, अपने आप को पहचानना, अपने आप को यहाँ पर देखना। आपकी अंतरात्मा क्या बोलती है, ओके, आपकी, आपकी अंतरात्मा किस काम में उसे खुशी मिलती है, यहाँ पर कहाँ उसे प्रेम मिलता है, जैसे वो अपने अंदर ही सब कुछ ढूंढ रही है आपकी सोल। आपको कहीं, कहीं भी कुछ भी भटकने की ज़रूरत नहीं है, कहीं पर जाने की ज़रूरत नहीं है। सब कुछ जो आप चाहते हो वो सब कुछ आपको आपके भीतर से यहाँ पर मिल रहा है, ओके। ये एक बहुत बड़ा साइन आपको मिल रहा है। जैसे आप, आप अकेले में ही आप मुस्कुरा रहे हो, हंस रहे हो, गा रहे हो, मुस्कुरा रहे हो, जैसे आपको अकेले रहने में मज़ा आ रहा है। ये एक साइन मिलेगा, ठीक है। यहाँ पर आ, मुझे ये भी लग रहा है ये एक साइन आपको यहाँ पर मिलेगा। किसी किसी के लिए विज़न, आपको बहुत विज़न आपको नज़र आएंगे, या आप बहुत ज़्यादा विजुअलाइजेशन आप करोगे, ठीक है। आप किसी भी चीज़ को, मुझे ऐसा लग रहा है बहुत इजी आप देख पा रहे हो। कोई पिक्चर आपके सामने यहाँ पर आ रही है तो बहुत अच्छे से वो सब चीज़ों को आप देख रहे हो, क्योंकि आपकी, आपकी मुझे ऐसा लग रहा है ना कि आपकी निगाहें, आपकी आंखें बहुत कुछ यहाँ पर बता रही हैं आपको। आपकी आंखें जहाँ जहाँ भी जा रही, जिस चीज़ को देख रही है, ये यूनिवर्स ही आपको दिखा रहा है, तो उस चीज़ पर आपको फोकस यहाँ पर करने की ज़रूरत है। जैसे आपकी आंखें किसी चीज़ का पर्दा, पर्दाफाश करने वाली हैं, क्योंकि ये आपकी आंखें नहीं हैं, ठीक है, या आपकी अंतरात्मा की आंखें हैं डियर। उस चीज़ पर आपको विश्वास करने की यहाँ पर ज़रूरत है। ओके, एंडलेस पॉसिबिलिटीज़, यस, इतनी आपको मतलब अगर जिस काम को भी आप समझ रहे हो कि ये नहीं हो सकता, तो वो आपके अंदर एंडलेस पॉसिबिलिटीज़ आ रही है। आपका कोई मुकाबला नहीं है डियर, आप बहुत बहुत ऊपर ऊपर की तरफ यहाँ पर जा रहे हैं। ओके, आप हर काम को बहुत, आप, आप बहुत कॉन्फिडेंस के साथ कर रहे हो, अलग अंदाज से यहाँ पर कर रहे हो।
आपको, आपको कुछ भी ऐसा नहीं लगेगा कि आप अपनी हर चीज़ को, जैसे किसी भी चीज़ को जैसे हम बोल देते हैं ना कि बस इनफ हो गया है, नहीं कि बस मुझे यहाँ तक ही चाहिए, नहीं। आपके लिए अब ऐसी ऊर्जा बह रही है जैसे आप किसी भी काम को करते चले जा रहे हो, करते चले जा रहे हो। ओके, एंड, uh, यहाँ पर thank you, yes, thank you so much. Yes, grounded elephant, हाँ, एक भारी, एक, अ, भारी भरकम। ओके, यहाँ पर जो मैं हॉर्स की भी ऊर्जा देख रही हूँ, यहाँ पर बर्ड की भी ऊर्जा, हॉर्स, मतलब आप पूरी तरीके से बैलेंस हो रहे हो यहाँ पर, बैलेंस की ऊर्जा है यहाँ पर। ओके, जैसे एलिफेंट यहाँ पर बुद्धि को भी बताते हैं। ओके, एनर्जीज बहुत, मुझे ऐसा लग रहा है ना आपने अपने आप को इमोशनली बहुत ज़्यादा हील करा है। ओके, अपने आप को बहुत पहले आप बहुत हल्के थे, लेकिन आप अपने आप को भर चुके हो, अबंडेंस से भर चुके हो, ब्लेसिंग से यहाँ पर भर चुके हो। और जैसे आप अपनी एक, मैं कह सकती हूँ कि यहाँ पर, अम, आप अपनी भारी भरकमता के कारण एक वज़न है आपके अंदर, ओके, एक भार है आपके अंदर। अ, एक मैं कह सकती हूँ यहाँ पर कि आप हर कोई आपको, मुझे ऐसा लग रहा है ना कि कोई किसी भी चीज़ से आपको गिराने की कोशिश करेगा या आपको हटाने की कोशिश करेगा, तो आप, मुझे ऐसा लग रहा है ना कि आप कतई भी टस से मस नहीं होने वाले हो। Okay, ground and elephant, elephant जंगल का राजा होता है, जैसे इसके आगे किसी की नहीं चलती है, तो ये वो वाली ऊर्जा है डियर। ओके, आपका भाग्य उदय हो रहा है, तो आप यहाँ पर आ, उन सब चीज़ों को आप महसूस करोगे। Okay, you are the light, yes, आपका भाग्य उदय हो रहा है। अब आप लाइट की तरफ जा रहे हो, प्रकाश की तरफ यहाँ पर जा रहे हो। ओके, आप, मुझे ऐसा लग रहा है ना सन, आ, सन आपको बहुत ज़्यादा, मतलब आप सन को उगता हुआ आप देखोगे। ओके, अभी तक शायद आप देखते नहीं थे, लेकिन आ, सन को उगता हुआ आप देखोगे। ओके, सनराइज, ये आपके भाग्य उदय के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जैसे जैसे आप उसे ऊपर आता हुआ देखोगे ना, वैसे वैसे आपको आपका, आपको ऐसा फील होगा कि हाँ, अब मेरी लाइफ में भी एक लाइट आ रहा है, एक प्रकाश आ रहा है यहाँ पर। ओके, तो आपको यहाँ पर ये भी फील होगा कि आप आ, बिल्कुल आ, जैसे जैसे सन की ऊर्जा बढ़ती है वैसे वैसे हमारे जीवन में रोशनी आती है, और वैसे वैसे हमें पता चल रहा चल जाता है कि हम सही डायरेक्शन में जा रहे हैं, सही रास्ते की तरफ यहाँ पर जा रहे हैं। तो आप अंधेरे से निकल चुके हो, सूर्य आपके जीवन में आ चुका है। ओके, अंधेरा छट चुका है यहाँ पर, आपको सब कुछ क्लियर हो रहा है, आपको सब कुछ, हर चीज़ आपको पूरी तरीके से दिखाई जा रही है यहाँ पर। आप सेफ हो, आप सुरक्षित हो यहाँ पर।
ठीक है, क्योंकि आप लाइट में आ चुके हो। ओके, ये भाग्य उदय हो रहा है। सन आपके लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, तो सन की ऊर्जा है यहाँ पर, अबंडेंस, यस अबंडेंस आ रही है आपकी लाइफ में यहाँ पर, क्योंकि ट्रांसफॉर्मेशन तो हो चुका है। पेंटिकल्स की ऊर्जा है यहाँ पर, जैसा आप चाहते हो, जैसे आप अपने, अपने आप को रखना चाहते हो, आप, आप चाहते हो कि आप, अम, आपकी लाइफ राजा महाराजाओं जैसी हो, बहुत अच्छे से आप जीना चाहते हो, तो उस तरीके से आप सोचना शुरू कर दो, उस तरीके से आप रहना शुरू कर दो, ठीक है, जो आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। ओके, पाइल नंबर टू, तो पाइल नंबर टू ये थी आपकी रीडिंग। आई होप आपसे रेजोनेट हो। अगर होती तो please like, comment, subscribe and thank you, thank you so much and bye. जय श्री कृष्णा, राधे राधे, हर हर महादेव।